हलो डियर स्टुडेंट्स वेलकम टू दे चैनल क्लास फूर्थ आजेस गॉलाल मैथ का चैप्टर 18 टाइम सॉल्ड किया जा रहा है आज हम एक्सरसाइज 63 सॉल्ड करेंगे तो इसमें 12 ओर क्लॉक सिस्टम पे बेस्ट एक्सरसाइज है और इसमें पहला question है write the time using am और pm तो इसके लिए हमें ये देखना हुगा कि am और pm का use कहां किया जाता है तो आए जानते हैं am और pm का use कहां पे करना होता है Use of am and pm Look at the figure of the clock यहाँ पे clock का एक figure है और आप देख रहे हैं Both the hands of the clock are at 12 clock के दोनों हैंड्स यानि minute और hour hand 12 पर हैं तो यह क्या time हुआ 12 o clock It may be in the noon or at midnight अब 12 o clock है तो हो सकता है यह दो बाहर का 12 हो या रात का भी 12 हो सकता है क्योंकि 12 o clock कहने भर से पता नहीं चल पाता कि यह 12 कब का है 12 o clock में क्या होता हर एक time दो बार आता है यानि सुबह भी 7 बजेंगे और रात में भी 7 बजेंगे फिर 8 दो बार होगा सुबह भी 8 हो सकता है रात में भी 8 हो सकता है तो 12 o clock टाइम में क्या होता है हर एक time दो बार आता है और इस तरह से 24 hour clock complete होते है 12 hour plus 12 hour मिला कि 24 hour clock 24 hour complete होता है 24 का मतलब 1 day नए दिन की सुरुवात जैसे कि डेट कलेंडर में चेंज होती है हम देखा है midnight के बाद तो a day begins at 12 midnight and ends at 12 midnight on the following day तो कोई भी दिन 12 midnight से सुरू होता है नए डेट और अगला जो 12 midnight आता है उसमें complete हो जाता है तो 12 की बात करें तो अगर 12 o clock noon का है if it is in the noon हम उसे कहते है time को 12 noon और अगर 12 midnight का है तो हम उसे कहते है 12 midnight अब रात को 12 से लेके दोबार के 12 का जो भी time है उसे हम am से denote करते हैं जिससे पता चल जाए am लिखने का मतलब यहीं है कि हम पहचान सके कि कि उस duration के बीच की बात हो रही है am का मतलब होता है anti-meridian 4 am लिखा हुआ इसका मतलब क्या है 4 o clock in the morning time between 12 noon and 12 midnight is noted by pm pm stands for post-meridian तो जिस तरह से 12 midnight से लेके 12 noon के बीच का time am से denote करते हैं वैसे ही 12 noon से लेके 12 midnight के बीच का time हम pm से denote करते हैं pm का मतलब होता है post-meridian जैसे 4 pm लिखा है तो यह 4 o clock है in the evening यह पता चल जागा 9 pm का मतलब क्या हुआ refers to 9 o clock at night तो 9 o clock भर कहने से पता नहीं चलता है कि अपका लेकिन 9 pm कह दिया तो पता चल गया कि यह night की बात हो रही है आए इसी बेस पे solve करते हैं एक्सरसाइज 63 तो एक्सरसाइज 63 question number 1 है write the time using am और pm नीचे हमें time बताना है am या pm का यूज करके यहने 12 hour clock system होगा और यहाँ पे हमें am pm का यूज करना है तो ए में दिया है one hour after 12 midnight 12 midnight के बाद 12 midnight के one hour के बाद क्या time होगा तो हमें मालूम है 12 के बाद one hour के बाद 13 नहीं आता है यहाँ पे क्या आता है नए जिन की शुरुवात होती है और time क्या होता है one 12 midnight से लेके 12 noon के बीच का time am में लिखा जाता है तो हम यहाँ लिखेंगे one am b में दिया है two hours 30 minutes after 12 noon दोबाहर के 12 बजे के two hours बाद two hours and 30 minutes बाद क्या time होने वाला है तो तल के बाद two hours क्या हुआ one and two और 30 minutes और तो 2.30 और हमें मालूम है तल noon के बाद का time पी-म में लिखा जाता है तो 2.30 पी-म c में 18 minutes after the midnight midnight के बाद का time am में लिखा जाता है तो 18 minutes तो hour तो complete नहीं हुए है minutes 18 minutes जरूर हो गए है और तो यहाँ लिखेंगे 0 18 am 0 बज़ के 18 am d में दिया है 12.30 in the afternoon afternoon यानि 12 noon के बाद का कोई भी time 12 midnight के पहले तक वो कहलाता है पी-म में तो 12.30 पी-म e में दिया है 6.25 in the evening evening का time क्या होता है 12 noon और 12 midnight के बीच का time होता है दोबार के बारा और रात के बारा के पहले का time है ये तो इसे हम पी-म एक्सप्रेस करते हैं तो 6.25 पी-म f में दिया है 7.40 in the morning morning का time क्या होता है एम में लिखा जाता है जैने midnight के बाद 12 midnight के बाद का कोई भी time 12 noon के पहले तक का time एम में लिखा जाता है तो 7.40 a.m जी में दिया है 9.50 at night night का time पी-म में होगा तो 9.50 पी-म as 1 5 after midnight एक बच के पाच मिनट midnight के बाद तो midnight के बाद का time a.m में होता है तो 1 5 a.m 105 a.m 45 minutes after midnight midnight के बाद 45 minutes का time क्या होता हम लिखेंगे midnight के बाद 00.45 a.m 15 minutes after 12 noon 12 noon के बाद का time p.m में होता है तो 12 noon के 15 minutes बाद क्या हो जाएगा 12.15 p.m Question number 2 What time will it be A में दिया है 3 hours after 6.30 a.m B में दिया है 4 hours after 7.40 p.m इसी तरह से कि तक हमें solve करना है तो इसमें time दिया हुआ है और कुछ duration दिया है कि उसके बाद या उसके पहले क्या time होगा यहाँ पर 3 hours duration है और time क्या 6.30 a.m तो 6.30 a.m के बाद क्या time होगा तो यह हमें solve करना है तो आईए solve करते हैं इसे तो यहाँ पर 6.30 a.m से 3 hours after क्या time होगा तो देखिए duration क्या दिया है सिर्फ 3 hours यहाँ मिनट कुछ नहीं दिया है कि एवर 3 hours के बाद हमें बताना तो 6.30 के बाद 7.30, 8.30 और 9.30 3 hours के बाद क्या होगा? 9.30 और देखिए हमने तर्व का time cross नहीं किया है इसलिए a.m ही रहेगा जब भी तर्व क्रॉस करते हैं तो यहाँ पर 9.30 a.m हो जाता है तो यहाँ पर 9.30 a.m बी में दिया गया है वाट टाइम विल इट बी? 4 hours after 7.40 p.m 7.40 p.m सिर्फ 4 hours आफ्टर क्या टाइम होगा? तो यहाँ पर duration क्या दिया है? सिर्फ 4 hours दिया है मिनट नहीं दिया हुआ तो मिनट तो 40 ही रहेगा यहाँ पर आवर्स देख लेते हैं 7 के बाद 4 hours 8, 9, 10, 11 अभी 12 क्रॉस नहीं किया तो वो 4 7 के बाद 8, 9, 10, 11 तो 11 और मिनट क्या था यहाँ 40 तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा 40 और 12 क्रॉस नहीं किया इसलिए एम एम रहता है पी एम पी एम रहता है तो यह पी एम ही रहेगा 4 hours after 7.40 पी एम विल बी 11.40 पी एम C में दिया हुआ है 3 hours 15 minutes after 9 a.m तो देखिए hours भी दिया है और minutes भी दिया है 3 hours और 50 minutes 15 minutes दोनों ही देखना है और इसके बाद का time बताना है तो यहाँ पर पहले hours की बात करें 3 hours के बाद 9 a.m का क्या time होगा तो 9 a.m 3 hours के बाद क्या हो जाएगा 12 noon क्योंकि एम के बाद 12 बचता है तो noon आता है तो यह noon होगा 12 noon और अभी इसमें कहा गया है 15 minutes और 12 noon हो चुका है 15 minutes बाद का time होगा तो इसमें देखते है 3 hours के बाद 12 noon हो चुका है 15 minutes और तो क्या हो जाएगा 12 15 अब noon के बाद का time क्या होता है पी एम में लिखा जाता है यहाँ आप देख लिए एम में time दिया है और जैसे 12 प्रास करते हैं पी एम का time पी एम में हो जाता है तो यहाँ पर यह एम से पी एम हो जाएगा तो अब टोटल फाइन लिख लेता है जो पूछा गया था 3 hours 15 minutes after 9 am क्या होगा 12 15 pm therefore 3 hours 15 minutes after 9 am will be 12 15 pm हाई देखते है next दी में दिया है 4 hours 20 minutes after 8 pm तो पहले हम देखेंगे 4 hours के बाद क्या time हुआ और जो भी time आ जाएगा उसके 20 minutes पर बाद का time भी calculate कर लेंगे तो 4 hours after 8 pm क्या होगा 9, 10, 11, 12 यहाँ पर time क्या होगा 12 और यह क्या होगा midnight PM के बाद क्या होता है 12, 12 के बाद आता है तो वो जो 12 रहता हो midnight का 12 रहता है अब हमें क्या देखना है इसमें देखना है 20 minutes और midnight हो चुका है नया दिन सुरू होगा नई date सुरू होगी तो 12 midnight के 20 minutes के बाद क्या time होगा अब 12 midnight के बाद नया date सुरू होता है और इसमें 12 minutes हो गया है तो यह क्या होगा 12 midnight के बाद सिर्फ 20 minutes होगा तो यहाँ पर time क्या होगा अभी 1 hour भी complete नहीं हुआ तो लिखेंगे 0 20 am यह में दिया हुआ है 2 hours 30 minutes after 10.30 am तो पहले हम देखेंगे 10.30 am के 2 hours after क्या होगा और फिर 30 minutes और देखेंगे वो जो time आएगा उसके बाद तो solve करते हैं इसे तो 2 hours after 10.30 am will be तो minute तो दिया नहीं hours दिया है तो 10 में to add कर देंगे तो 12 हो जाएगा 12.30 और जैसे 12 cross करते हैं तो am से pm pm से am हो जाएगा तो am से pm हो जाएगा यहीं 2 hours after 10.30 am will be 12.30 pm 30 minutes after 12.30 pm will be अब इसमें 30 minutes over 8 करना है तो 12.30 के बाद यह 13 नहीं होगा pm इसमें वापस से क्या आजाता है 1 आजाता है तो 38 करेंगे तो 1 hour complete हो जाएगा यह और यहाँ पर 13 नहीं लिखे क्या लिखेंगे 1 और रहेगा pm ही 1 pm यह time होगा आज देखते हैं next 10 hours after 1 am तो देखें आवर्स डूरेशन आवर्स में दिया है सिर्फ 10 hours तो 1 में हम 10.00 कर लेंगे तो क्या आजाएगा 11 तो अभी जब तक 12 cross नहीं करते हैं 10 hours after 1 am will be 11 am 1 में हमने 10 add कर दिया तो 11 आगया 11 am time होगा आज देखें next इसमें before time पता करना है 50 minutes before 5 5 am तो 50 को हमने अलग-अलग time split कर लिए है पहले 5 minutes पहले time देखते हैं क्योंकि 5 am दिया है तो 5 minutes पहले क्या होगा complete hour होगा याई 5 am होगा 5 minutes before 5 5 am will be 5 am अब total 50 minutes पहले का time बताना है तो 5 minutes हो चुका है 45 minutes पहले याई 5 am से 45 minutes पहले क्या time होगा तो वो होगा 4 15 am therefore 50 minutes before 5 05 am will be 4 15 am यहाँ पूछा गया 30 minutes before 12 midnight midnight के बाद का ये time क्या होता है अब में होता है तो उसके पहले 30 minutes पहले क्या होगा टोल बजने के 30 minutes पहले क्या होगा 11.30 और ये time क्या होगा पीम का होगा क्योंकि midnight और उसके बाद का time a.m. में होता है तो यह time क्या हुआ पीम में हुआ जैसे 12 क्रॉस करते हैं तो वो time a.m. से p.m. में हो जाता है तो यह time a.m. है इसलिए यह time 11.30 p.m. होगा आज देखते है next ऐसे ही इसमें दिया है आज में 40 minutes before 12 noon तो 12 के पहले 11 होता है और 12 के 40 minutes पहले तो 11.20 होगा तो noon के पहले का time a.m. में होता है इसलिए 11.20 a.m. 40 minutes before 12 noon will be 11.20 a.m. जै में दिया 40 minutes after 11.20 p.m. तो hours नहीं दिया duration minute में दिया है तो 11.20 में 20 minutes में 40 add करेंगे तो क्या बन जाएगा one complete hour तो 11 से क्या हो जाएगा यह 12 अब जैसे 12 या p.m. के बाद जो 12 आता है वो क्या होता है midnight का तो 12 midnight 40 minutes after 11.20 p.m. will be 12 midnight question number 2 में last दिया है कि 50 minutes after 11.10 a.m. तो 11.10 a.m. से 50 minutes बाद तो hours दिया नहीं है 10 minutes जो दिया है इसमें 58 कर देंगे तो क्या बन जाएगा 60 और 60 complete होते है minutes क्या बन जाता है hour तो 11 बन जाएगा 12 अब जैसे cross करते हैं 12 तो a.m. से p.m. हो जाता है p.m. से a.m. हो जाता है तो ये time क्या हो जाएगा p.m. बलकि बन जाएगा exact 12 बाद जाए तो कहलाएगा 12 noon 50 minutes after 11.10 a.m. will be 12 noon इसके साथ ही question number 2 complete होता है आई दिखते है question question number 3 fill in the blanks with a.m. और p.m. ये में दिया है एक I get up from the bed at 5 bed से हम लोग सुबह कब उठते हैं तो सुबह उठते हैं न उठने का time क्या होगा उठने का time हमारा सुबह का रहता है यहाँ तो 5 यहाँ पे a.m. होगा sunsets at 6.45 sun सुर्यास्त कब होता है sun कब डूपता है कब चला जाता है तो वो evening में जाता है तो इसका time क्या होगा p.m. 6.45 p.m. सुधिर goes to the school school at 7.30 school हम लोग कब जाते हैं या कोई भी कब जाता है सुबह जाते हैं तो a.m. में होगा 7.30 a.m. Mr. Khanna is back from his office at office office से कब लोटते हैं तो evening पे लोटते हैं तो यह time क्या होगा p.m. में 7.00 p.m. I go to bed at 10.30 go to bed मतलब सोने का time तो night का time होता है यह p.m. में होगा 10.30 p.m. I brush my teeth at 5.30 तो brush करने का time क्या होता है सुबह उठके लोग brush करते हैं यह time होगा a.m. में इसलिए 5.30 a.m. इस तरह से exercise 63 का third question भी complete होता है और exercise complete होती है तो जो भी बताये गया है इसको revise करिएगा और इसके बात के questions जो है यह जो भी exercise है हम लोग next video में solve करेंगे करेंगे कर दो, तो